यूपी के KANNAUJ जिले में दहेज़ लोभी ससुराल वालों ने दहेज की मांग न पूरी कर पाने पर विवाहिता की हत्या कर शव को नदी में फेंक दिया और फरार हो गए। बताया जा रहा है कि दहेज़ लोभी मृतका से ससुराल वाले लगातार दहेज की मांग कर रहे थे। मांग न पूरी होने पर दहेज़ लोभियों ने उसे मौत के घाट उतार दिया और अपना जुर्म छुपाने के लिए शव को नदी में फेंक दिया। पीड़ित परिजनों द्वारा दी गई शिकायत पर पुलिस ने आरोपी पति समेत घर के अन्य सदस्यों पर मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। मृतका के शव को तलाश लिया गया है। मामला KANNAUJ के गुरसहायगंज कोतवाली इलाके के मझपुर्वा गांव का है। यहां पुलिस को सूचना मिली थी कि तालग्राम थाने के खानपुर गांव की रहने वाली मृतका रामा देवी को उसके ससुराल वालों ने मारकर नदी में फेंक दिया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने गोताखोरों के माध्यम से शव की तलाश शुरू करवाई और पाँच दिन के बाद महिला के शव को बरामद किया जा सका है। मृतका रामा देवी के परिजनों ने शव की तलाश के लिए पुलिस अधिकारियों से गुहार लगाई थी।
ये कल गुरसहायगंज में जो है वो एक प्रकरण संज्ञान में आया है कि एक महिला थी, उसके हस्बैंड ने और रिलेटिव्स ने जो है उसकी हत्या कर दी है और उसकी डेड बॉडी को गायब कर दिया है।
पीड़ित परिजनों की माने तो मृतका की शादी चार साल पहले दिलीप से बड़े धूमधाम के साथ हुई थी तथा अपने सामर्थ्य के अनुसार दान दहेज भी दिया गया था, लेकिन दहेज़ लोभियों ने दहेज में बीस हजार रुपए, बाइक और बकरियों की मांग की। गरीबी के कारण मृतका के परिजन यह मांग पूरी नहीं कर पाए, जिसके बाद दहेज़ लोभियों ने उसकी हत्या कर दी। पुलिस अधिकारियों की माने तो पीड़ित परिजनों की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। आरोपी सास की गिरफ्तारी भी हो चुकी है। अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए दबिशें बनाई जा रही है। पुलिस की जांच पड़ताल के बाद ही आगे पता चल पाएगा कि आखिर ये मौत कैसे हुई और पीड़ित परिजनों की बातों में कितनी सच्चाई है। आखिर ये हत्या है या आत्महत्या। KANNAUJ से अमित राजपूत की रिपोर्ट, india aaptak news के लिए।